सुप्रबात प्यारे बच्चों आसा कि आप इसे भी ठीक होंगे आज हम आपकी हिंदी पाठ़ पुष्ट पगड़ी से पाठ नमबर नो करेंगे बुद्धिमाने पुत्तर इसमें हम आज बाग नमबर दो करेंगे रिक सितानों की पूर्ति कीजिये इससे पहले हम इसका बाग नमबर एक कर चुके हैं बहु विकलपिये परसन उत्तर तो आईए हम स्टार्ट करते हैं हमारा क्या है बच्चों को भी टैस में माता पिता का सम्मान करना चाहिए पाठ की पहली ही लाइन में आए था उपर लिखा हुआ था कि बच्चों को भी गुरिधा अवस्ता में माता पिता का सम्मान करना चाहिए तो इसमें क्या आएगा गुरिधा अवस्ता उसके बाद हमारा क्या है वैक्ति ने डैस उंसान जंगल में रोकी आप सभी को पता है कि वैक् वैक्ति ने बैल गाड़ी को लेकर कहां गया था कहके तो गया था सहर में लेकिन गया था जंगल में वैक्ति ने बैल गाड़ी जुनसान जंगल में रोकी तो यहां क्या आएगा बैल गाड़ी उसके बाद गय है वैक्ति एक जंग जाकर डैस करने लगा क्या करने लगा बालक आपको पता है जब उसका पिता गड़्डा कोद रहा था तो उसने पूँछा क्या गाड़ी में एक और फाउड़ा है तो बालक क्या रहो है वीकर रहो हो Did कबर तियार कर रहा हूं तो बालक भी क्या करने लगा गड़ा कोदने लगा और उसने कहा मैं अभी से आपकी कबर त्यार कर रहा हूं आईए हम बाग नमबर तीन शुरू करते हैं किसने किस से कहा किसने किस से कहा कह है नहीं तुम अंदर जाकर मिश्टाने खाओ देखो जब बच्चा अपने पिता के साथ जाने के जिद कर रहा था तो उसके पिता ने कहा था तुम अंदर जाकर मिश्टाने खाओ तो ये सबत किसने कहे थे पिता ने अपने पुत्तर से कहे थे उसके बार हमारा ख्या है पुत्तर उनके साथ मत जाओ तो उसकी माता जी उसकी बातों को सुन रही थी जो बच्चा जित कर रहा था तो माता जी ने कहा पुत्तर उनके साथ मत जाओ तो ये सबत किस ने गए थे माता जी ने उत्तर से गए है दादा जी के लिए किन्तू वे तो अभी जीवित हैं देखो जब उसने अपने पिता से पुछा आप क्या कर रहे हैं तो उसने कहा तुमारे दादा जी के लिए कबर खोद रहा हूं तो उस समय कुटरने का आदा वे तो अभी जीवित हैं लेकिन कबर तो मृत लोगों की खोदी जाती है तो ये सबत किस ने कहे थे पुटरने पिता जी से तो प्यारे बच्चो आज के लिए इतना ही आप ऐसे ही बने रही है हमारे चैनल पर और मैं लगाता रहा आपके लिए वीडियो डाल रहा हूं इसके बाद हम आपके लिए इसके परसन उप्तर लेकर हाजिर होंगे तो आप सभी निक्या करना है इनको अपनी साब कोपी में